नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। आज की इस वीडियो पर हम बात करेंगे भारत का पहला जो रेलवे का इंस्टीट्यूट है, जिसका नाम है national rail and transportation institute, जो कि वडोदरा में है। ये 2018 से संचालित है और अभी इसमें एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो आज के इस वीडियो में मैं एडमिशन से रिलेटेड क्या-क्या प्रोसीजर है वो बताऊंगा। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल ना हो फिर भी आप अपने दोस्तों और रिलेटिव से शेयर करिए, क्योंकि बारहवीं के बाद बहुत लोगों का डाउट होता है कि इस कोर्स में कैसे एडमिशन लें, तो उनके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। साथ ही हम चर्चा करेंगे कि इसमें आपका graduate level के बाद भी कई कोर्सेस हैं, उसके बारे में भी इसी वीडियो पर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको डेट देख लीजिए, इंपॉर्टेंट डेट जो है वो आपका 31 जुलाई है। BBA, BSc, MSc और एमबीए प्रोग्राम के लिए जो आपका closing date for application of application का जो डेट है। बीटेक के लिए प्रोग्राम के लिए आपका जो डेट है वो काफ़ी ज़्यादा है, 14 सितंबर 2020 है। इसमें जो है एक टेस्ट इन लोग कंडक्ट कराएंगे जो कि NRTIU UG level पे और PAG PG entrance test रहेगा, जो कि 23 अगस्त को होगा। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इसमें आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, ये सारा जो आपका प्रोसीजर है वो कुछ इस तरीके से है। इसमें जो आपका इंटरेस्ट जो है वो 23 अगस्त को होने वाला है। इसमें जो BBA, BSc इसमें होगा, इसी NRTI का जो यूजी टेस्ट होने वाला है उसी बेस पे इसमें एडमिशन होगा, डायरेक्ट एडमिशन होगा, इसमें इंटरव्यू नहीं रहेगा। उसी तरीके से जो बीटेक, ये ध्यान देने योग्य बातें हैं कि इसमें जो बीटेक में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं इसके इंजीनियरिंग कोर्स में, तो आपको ITJE का वैलिड स्कोर कार्ड 2020 का होना चाहिए। उसी तरीके से एमएससी में अगर एडमिशन ले रहे हैं, जो कि आफ्टर graduate आपको इस कोर्स में इनरोल करना है, उसका क्या प्रोसीजर है, उसमें सबसे पहले तो आपको इनका खुद का टेस्ट देना पड़ेगा, जो कि मैं बताया था कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा, साथ ही इंटरव्यू रहेगा और सबका पूरा मार्क्स करके ओवरऑल रिजल्ट तैयार होगा। उसी तरीके से एमबीए में अगर कैट मैट आपके वैलिड स्कोर कार्ड है उसको लगा दीजिए, नहीं तो इसमें आपका ऑप्शन दिया है कि या तो आप इनका टेस्ट दीजिए अगर आपको वैलिड स्कोर कार्ड नहीं है, उस हिसाब से फिर टोटल मार्क्स ऐड करके इंटरव्यू भी होगा, ये दोनों में इंटरव्यू भी होगा एमएससी और एमबीए में। उसके बाद आप इसमें आपका फाइनल रिजल्ट बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि BBA in transportation management जो कि 3 साल का कोर्स है, इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन 12वीं होना चाहिए और मैथ्स। उसी तरीके से बीएससी में भी 12वीं और maths. BTech in rail infrastructure engineering and BTech in rail system in communication, इसमें ट्वेल्थ होना चाहिए, पीसीएम होना चाहिए और साथ ही valid score card IT JEE का। मिनिमम जो 12वीं का परसेंट है उसमें 50% आपका ओबीसी, एसटी, एसटी के लिए, उसी तरीके से 55% आपका जनरल कैटेगरी के लिए। 25 साल इसकी मैक्सिमम एज है, उससे नीचे वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। एमबीए इन ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट, इसमें क्या होगा, आपकी bachelor degree in any discipline with math और स्टैटिक्स, as one of the subject with aggregate marks आपका जो एटलीस्ट 55% और 50% जो है ओबीसी, एससी और एसटी के लिए। ये जो आपका बैचलर डिग्री है मतलब आपका बीई की डिग्री। उसी तरीके से बहुत सारे एमबीए के कोर्स हैं, एमएससी के बहुत सारे कोर्स हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब चलिए हम बात करते हैं कुछ और पॉइंट की। जो टेस्ट आपका होने वाला है वो टेस्ट आपका होगा ऑनलाइन मोड पे होगा, जो कि 23 अगस्त को होने वाला है। 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, 90 मिनट का टाइम है। जो मार्किंग है एक मार्क्स एवरी करेक्ट आंसर में और minus point two five every incorrect answer में। लैंग्वेज इंग्लिश रहेगी। undergraduate, undergraduate में जो टेस्ट होगा वो रहेगा आपका इंग्लिश रहेगा, रीजनिंग रहेगा, क्वांटिटी एप्टीट्यूड रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगा। पोस्ट ग्रेजुएट में जो रहेगा आपका लैंग्वेज रहेगा, मैथमेटिकल स्किल रहेगा, data analysis sufficient, intelligence and critical reasoning and Indian in global environment. तो इस टाइप का आपका एप्टीट्यूड होने वाला है, जो कि 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और 90 मिनट रहेगा। एक बात ध्यान दीजिए, जो बीटेक वाले रहेंगे उनके लिए केवल I T J E लगेगा और साथ ही अगर आप एम बी ए के कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो आप अपना स्कोर कार्ड लगाएंगे। अगर वैलिड स्कोर कार्ड है मैट और कैट का, उसके लिए टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है और प्लस उसमें इंटरव्यू होगा। बीटेक वाले में इंटरव्यू नहीं होगा। कहने का मतलब undergraduate में कोई इंटरव्यू नहीं है। बीएससी और समझ लीजिए बीबीए वाले कोर्स में आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, लेकिन बीटेक वाले के लिए I T J E चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग कुछ और चीज़ें देखते हैं। चलिए फ़ीस स्ट्रक्चर देखते हैं। फ़ीस स्ट्रक्चर आपको कुछ ऐसा दिखाई दे रहा होगा कि ये एमबीए प्रोग्राम का है। एमबीए और एमएससी प्रोग्राम का टोटल जो फीस है वो दो लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये, एमएससी का है दो लाख अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये और ये टोटल फीस है मतलब मैथ्स और हॉस्टल सब इंक्लूड है, ठीक है, एक जन का। उसी तरीके से आप ये देखिए बीबीए बीएससी का जो टोटल फीस है वो है वन लाख तिहत्तर हज़ार है और बीटेक प्रोग्राम का दो लाख अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये फ़ीस है। तो इस तरीके से ये आपको यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिल गई है। अगर कोई भी डाउट है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं। साथ ही अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए जो ट्वेल्थ कर रहा हो या फिर graduate level पे है, क्योंकि फॉर्म आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो पसंद आएगा। चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर दोनों कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.